प्रेवल व्लॉगिंग करना जाते हो आपको वाटर प्रूप स्मार्फोन चाहिए यह वीडियो श्पैशली आपके लिए जाते समय कराबनी करते हैं बात करते हैं नमबो फाइब की बात करें नमबो फाइब पर यार मैंने रखा MI10T Pro को तो MI की और से आपको देखने को मिल जाता है 5G स्मार्फोन है फून बहुत ही ज़्यादा सही है और इसके कलर लुप को वगरा भी आपको बहुत पसंद आने वाली है मैं आपको पता देना चाहता हूं कि दो कलर्स में देखने को मिलता है ब्लैक कलर में एंड सिल्वर क अगर मैं इसकी डिस्प्ले की बात करूं आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है जो कि 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाती है फून जो है वो सॉलिड है ऐलुमीनियम फ्रेम के साथ देखने को मिलता है अगर गिर भी जाता है तो खराब वगरा नहीं होने वाला आप देखने को मिल जाता है 64 प्लस 30 प्लस 5 मेगा पिक्सल जिस पर आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो और 4K शूट भी कर सकते हो आपको तगरा चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि स्नैप्राइगन 865 प्रसेसर के साथ देखने को मिलता है बहुत अगर अगर आपने हार्ड क जो कि थोड़ा सा मानिस पर्ड आदा अभी बात करते हैं बैठरी की धारि फार चार्जिंग की बात करा को 33 वाड का फार चार्जिंग को मिल जाती है स्मार्टफून में तो यहर मेन स्पेस्टिफिकेशन में आपको बता दिए MI10T Pro के, अगर आप इस smartphone के और जाना जाते हो, आप जा सकते हो, smartphone ये भी पूरा आपको loaded देखने को मिल जाता है, तो MI Lover आपके लिए perfect deal हो सकते हैं, अभी अगर आपका बेड़ 40,000 है आप इस smartphone के और जा सकते हो, आगे बात करते हैं, नंबर 4 की, नंबर 4 की बात करूं, नंब 003 को, तो सबसे पहले भी मैं आपको ये चीज़ बता देना चाता हूँ, कि आपको 5G smartphone तो मिली जाता है, उसके साथ भी अगर आपने multitasking करने हैं, high setting पे अगर आपने gaming करने हैं, तो भी आप कर सकते हो, 40,000 के budget range में, आपको 12GB RAM के साथ देखने को मिलेगा, तो इसके specification भी बह बहुत अपर है, ये तीन colors में देखने को मिलता है, लेकिन जो इसका orange color आता है, वो बहुत ही ज़्यादा है, मतलब इसको बहुत suit करता है, 2020 में बहुत ये smartphone बिका है, बहुत लोगों ने पसंद किया, अगर मैं इसके chipset की बात करूँ, आपको Snapdragon 865 processor मिल जाता है, जो कि 7 animated technology के साथ base है, इसमें आपको Super AMOLED display मिल जाती है, जो कि Gorilla Glass 6 की protection के साथ देखने को मिलती है, एंड इसके build quality की भी बात कर लेते हैं, तो aluminum frame के साथ देखने को मिलता है, ग्लास back के साथ मिलता है, मतलब भी अगर गिर भी जाते है, तो खराब वगरा नहीं होने वाला तूटने नही एंड मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यह पांच variant में देखने को मिलता है, 6GB RAM के साथ, 8GB RAM के साथ, 12GB RAM के साथ, एंड जो storage variant है, वो आपको different देखने को मिल जाते है, आपको core camera setup मिल जाता है, 48 megapixel प्लस, 30 megapixel प्लस, 30 megapixel प्लस, 2 megapixel जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो, अगर मैं selfie की बातों को 60 megapixel selfie मिल जाती है, लेकिन आपको selfie में 1080p option मिलता है, आपको 4K option नहीं देखने को मिलता, 4400 mAh की बैंटरी देखने को मिल जाते है, फास charging की बातों को 55W का fast charging देखने को मिल जाता है, तो बहुत में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये, IQ 003 के, अगर आप इस smartphone के और भी जा सकते हो, यह smartphone भी आपको बहुत ही ज़्यादा आप पर मिल जाता है, 2020 में बहुत creators ने इनको पसंद किया, तो बही अगर आप भी लेना जाते हो, आप जा सकते हो, इस smartphone के और अगर आपके multitasking करनी है, gaming करनी है, अगर आपको slim and style smartphone चाहिए, आप सभी के लिए भी perfect deal हो सकता है, IQ 003, आगे बात कहते है, number 3 की, number 3 की बात करूँ, number 3 पर यार मैंने रखा one plus eight को तो, भी अगर आप one plus lover हो, आप इस smartphone के और जा सकते हो, अगर मैं smartphone की बात करूँ, जब से पहले भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यह smartphone भी आपको 5G देखने को मिल प्लस आपको gorilla glass 5Q protection देखने को मिल जाती है, aluminum frame के साथ देखने को मिलता है, आपको fluid amolet display मिल जाएगी, जो की 90 refresher के साथ देखने को मिलती है, अगर मैं बात करूँ, इसके chipset की तो इसमें भी आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाता है, जो की 7 nanometer technology के साथ बेस्ट है, अगर आपने high setting पर gaming करनी है, आप easily normally कर सकते हो, यह smartphone दो varied में देखने को मिलता है, 8GB RAM के साथ and 12GB RAM के साथ, जो भी मतलो जो भी varied में आप जाना जाते हो, आप उसके और जा सकते हो, आपको triple camera मिल जाता है, 48 map pixel, प्लस 60 map pixel, प्लस 2 megapixel, जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो, 30 and 60 fps पर, ठीक है, आपको 60 megapixel के साथ selfie मिल जाती है, जिस पर आप 1080p पर video shoot कर सकते हो, अगर मैं बात करूँ इसके बैंटरी की, तो आपको 4300 mh की बैंटरी मिल जाती है, आपको 30W का fast charging देखने को मिल जाता है, 1 plus 8 में, तो बही में specialization में आपको बता दिये, 1 plus 8 के भी, प्लस में आपको बता देना चा स्मार्टफून की और जाना है, आप इन स्मार्टफून की और जा सकते हो, आप लाउंग टैम पर रख सकते हो, आपने gaming करने हैं, multi-tasking करने हैं, camera की according स्मार्टफून चाहिए, display अच्छी चाहिए, आप सभी के लिए ये दोनों स्मार्टफून perfect हो सकते हैं, अभी जादे सम स्मार्टफून मुझे खुद को बहुत पसंद है, अगर मेरा budget 40,000 होता है, तो मैं Samsung Galaxy S20 FE की और जाता है, 5G स्मार्टफून है, डिजाइन लुक वगरा है, बहुत अपर है, चिपसेट तगड़ा मिल जाता है, अगर आपने हार्ड कोर gaming करने हैं, आपने इसली नावरी कर सक सकते हो, आपको 4K option मिल जाता है, back camera में, and front camera में भी आपको 4K option मिल जाता है, और क्या चाहिए, अगर आपने vlogging करनी है, रिल जबनानी है, टिक टॉक बनानी है, photos click out करनी है, selfie click out करनी है, आप सभी के लिए perfect deal होने वाली है, अभी बात कर लेते हैं, इसके main specification की थोड़ा सा deeply बा and income privacy system, अगर मैं chipset की बात करूँ, आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाते है, जो कि 7 nanometer technology के साथ based है, अगर मैं variant की बात करूँ तो यार ये smartphone तीन वीड में देखने को मिलता है, 6 GB RAM के साथ, जो भी budget में set बैठता आप उसके और जा सकता है, आपको triple camera मिल जाता है, 12 megapixel प्लस 8 megapixel प् जाता है, आपको 4K option मिल जाता है, back camera में 32 megapixel की selfie मिल जाते है, selfie में भी आपको 4K option देखने को मिल जाता है, आपको 4500 mAh की battery मिल जाते है, fast charging sport करता है, 25 watt के साथ, प्लस आपको wireless charging भी देखने को मिल जाते है, 15 watt के साथ, end reverse charging भी sport करता है, ये smartphone, तो यार main specification में आपको बता दिए, Samsung Galaxy S20 FE के भी तो पहीं, आप इस smartphone के और जाज रखते हो, अगर आपको design, color गरा matter करते है, specification भी तगड़े चाहिए, camera quality भी आपको तगड़ी चाहिए, अगर आपका प्रेड 40,000 है, इस budget range में, Samsung Galaxy S20 FE बहुत ही जादा आप पर smartphone चला जाता है, तो इस चीज़ को आप त्यान में रखना, आगे बात करते है, number one की, number one की बहुत करू, number one पर यार मैंने रखा है, Asus ROG Phone 3 को, तो सबसे पहले भी मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूँ, पहले इसका price 50,000 देखने का मिलता है, लेकिन अभी इसका price कम हो गया, because Asus ROG Phone 5 है, वो launch हो गया, इसका price कम हो गय देखने को मिल जाता है, 40,000 के बजर्वेंचे में, वैसे इसका price है, 41,000, इस चीज़ को आप द्यान में रखना, अभी बात करते है, इसके specification की, के display की बात करते है, तो आपको 6.59 इसकी display देखने को मिल जाती है, जो की AMOLED डिस्पले, जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाती है, प्लस, Gorilla Glass 6 की production के साथ देखने को मिल जाती है, अलुमीनियम फ्रेम के साथ देखने को मिल जाता है, बैक सैड में आपको RGB लाइटिंग देखने को मिल जाती है, एर ट्रेगर देखने को मिल जाती है, मतलब इसके specification बहुत है, गेमिंग के लिए perfect smartphone है, स्मार् इड में देखने को मिल जाता है, एट जीबी RAM के साथ, ट्रेलफ जीबी RAM के साथ, एंड शीबी RAM के साथ, एंड आपको triple camera मिल जाता है, 64 megapixel प्लस, 30 megapixel प्लस, 5 megapixel पहले 2 megapixel बोलने लगाता, आप 8K वीडियो शूट कर सकते हैं, एड 4K वीडियो शूट कर सकते हैं, एड के सा सेलफी में आपको 4K option नहीं देखने को मिलता, आपको 6000 mAh की बैटरी मिल जाती है, रिवर्स चार्जिंग स्पोड करता है, आपको 3W की फास चार्जिंग देखने को मिल जाती है, प्लस, ये स्मार्टफोन गेमिंग के लिए पॉफट है, आपको like cooling system देखने को मिल जाता है, जो कि आपके स्मार्टफोन को heating issue में नहीं जाने वाला, अगर आप hardcore gaming करोगे, तो वो heat नहीं होने वाला जल्दी, जितनी भी आपने hardcore gaming करनी है, आप कर सकते हैं, जो स्मार्टफोन है, वो बना ही gaming के लिए, बना ही multi-dasking के लिए, तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दि आपके लिए perfect deal हो जटता, अगर आपका budget 40,000 है, तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिये, जो भी आप लेना जाते हो, आप ले सकते हो, तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, अगर आपको मेरी वीडियो चलेगी, आप वीडियो को लाइक करो ना, आपको